नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। आज हम लोग jssc में हिंदी से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे, जो कि झारखंड से संबंधित विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चंस होंगे। आज का ये वीडियो jssc के सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। jssc में जो भी एग्जाम्स होते हैं उसमें पेपर वन के रूप में आपका हिंदी रहता है। मैं मानता हूं कि आप अपने मेन पेपर अर्थात कि पेपर टू या फिर पेपर थ्री में ध्यान दे रहे हैं, लेकिन फिर भी पेपर वन को क्वालिफाई करना बहुत ही अधिक आवश्यक है, क्योंकि पेपर वन को अगर आप क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आपका पेपर टू या फिर पेपर थ्री जाँच नहीं होगा। मोस्ट ऑफ द jssc के एग्ज़ाम में पेपर वन के रूप में हमें देखने को मिलता है। कुछ कुछ एग्ज़ाम्स jssc के ऐसे हैं जिसमें मेन पेपर के रूप में भी हिंदी रहता है, जेटेट के एग्ज़ाम में मेन पेपर के रूप में हिंदी रहता है। तो जो भी एग्ज़ाम हो, किसी भी प्रकार का एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हो झारखंड में, आज का ये वीडियो बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं सभी jssc या फिर झारखंड में जो भी परीक्षाएं हुई है प्रीवियस ईयर में, उन सभी का क्वेश्चन आपको नीचे देखने को मिलेगा। एक एक पेपर से उठा करके मैंने एक एक क्वेश्चन को छांट करके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ऐड किया है। आज का जो टॉपिक होगा वो क्रिया और काल से संबंधित जितने भी प्रकार के क्वेश्चन बन सकते थे उन सबको आज के इस वीडियो में मैंने कवर किया है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के और आते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। तो आज के इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है। एक वाक्य दिया गया है, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है। इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है, निम्नलिखित में से उत्तर चुने। पूर्वकालिक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया या फिर अपूर्ण क्रिया। चलिए मैं आप सब, आप सभी को पाँच सेकंड का टाइम दे दे रहा हूँ, खुद से आप आंसर सोचने का प्रयास करें, उसके बाद मैं आपको आंसर बता दूंगा। क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रेरणार्थक क्रिया। राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है। जब किसी के द्वारा काम करवाया जाता है तो वैसे क्रिया को हम लोग प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रेरणार्थक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, रचना की दृष्टि से कार्य के, माफ कीजिएगा, क्रिया के कितने भेद हैं? तीन, दो, चार या फिर पाँच। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर दीजिए। रचना की दृष्टिकोण से क्रिया के कितने भेद होते हैं ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। कौन कौन से? मुख्य क्रिया और सहायक क्रिया, इसे भी आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number three. Question number three है, निम्नलिखित वाक्य में किसमें अकर्मक क्रिया प्रयुक्त है? शिशु सो रहा है, बालक खेल रहा है, छात्र पढ़ रहा है या फिर लास्ट ऑप्शन है छात्रा लिख रही है। क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर देने का सभी कोई प्रयास करेंगे।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शिशु सो रहा है। ठीक है, अकर्मक क्रिया वैसे क्रियाओं को कहते हैं जिसमें जो फल होता है वो डायरेक्टली कर्ता पर ही पड़ता है, कर्म पर नहीं पड़ेगा, एकदम नहीं पड़ेगा। ठीक है, जो कर्ता पर डायरेक्टली फल पड़ता है क्रिया का, उसी को हम लोग अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे कि शिशु सो रहा है में आपको दिख रहा होगा, कौन सो रहा है? शिशु सो रहा है। सोने का लाभ किसे मिल रहा है? शिशु को मिल रहा है। किसी और को मिल रहा है? शिशु को ही मिल रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शिशु सो रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर है, वे अविकारी शब्द जो दो शब्द वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं कहलाते हैं। संबंध बोधक शब्द, विस्मयादि बोधक शब्द, क्रिया विशेषण या फिर समुच्चय बोधक शब्द। क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, समुच्चय बोधक शब्द। ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। वैसे अविकारी शब्द जो दो शब्द वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक शब्द। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, वह पहुंचा ही होगा वाक्य में क्रिया का काल कौन सा होगा? भविष्यकाल, हेतु हेतु, मदभूत या फिर वर्तमान काल या फिर आसन्न भूतकाल। वह पहुंचा ही होगा, इस वाक्य में क्रिया का काल क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आसन्न भूतकाल। ठीक है, अभी अभी जो काम पार होता होता है, मतलब अभी वो अभी जो चीज़ हुआ है, जैसे कि वो खा चुका ही होगा, मतलब अभी अभी समाप्त हुआ है, वैसे क्रिया के हम लोग काल को कहते हैं आसन्न भूतकाल। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, माफ कीजिएगा सिक्स की ओर। अथवा व्याकरण की दृष्टि से क्या है? संधि है, उपसर्ग है, अव्यय है या फिर अन्वय है। अथवा व्याकरण की दृष्टि से क्या है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अव्यय है। अथवा क्या है? अव्यय है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्रिया के किस रूप से कर्ता के अनुसार लिंग परिवर्तन नहीं होता है? आपको बताना है कि क्रिया का वैसा कौन सा रूप है जिसमें कर्ता के अनुसार लिंग का परिवर्तन नहीं होता है। वर्तमान कालिक रूप में, भविष्यकालिक रूप में, भूतकालिक रूप में या फिर आज्ञार्थक रूप में। क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आज्ञार्थक रूप में। ठीक है, आज्ञार्थक रूप में जो भी वाक्य होता है उसमें क्रिया के रूप के अनुसार कर्ता के जो कर्ता का जो लिंग होता है उसके अनुसार क्रिया का रूप परिवर्तित नहीं होता है। याद रखेंगे, क्रिया का जो रूप होता है वो जैसा पुल्लिंग में यूज होगा उसका उसी प्रकार आपका स्त्रीलिंग में भी यूज होगा, लिंग के अनुसार परिवर्तन नहीं होगा। वो कौन सा रूप है? आज्ञार्थक रूप में। क्वेश्चन नंबर एट है, मरम वचन जब सीता बोला पंक्ति का प्रयोग हुआ है, कर्मवाच्य, कर्तृवाच्य, गलत वाक्य या फिर भाववाच्य।
क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भाववाच्य। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सकर्मक क्रिया है? आपको बताना है, दौड़ना, रूठना, मुस्कुराना या फिर पीना। कौन सा सकर्मक क्रिया है? तो सकर्मक क्रिया अर्थात कि जिसमें कर्ता पर भी फल पड़ता है और कर्म पर भी फल पड़ता है। ठीक है, बेसिकली कर्म पर फल पड़ता है उसे हम लोग सकर्मक क्रिया कहते हैं। तो ऑप्शंस को देखिए, बताइए कौन सा ऐसा होगा जिसमें जो फल है वो कर्म पर पड़ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी पीना। ठीक है, आप हमेशा पानी को ही पीने पियेंगे, दूसरा चीज़ तो नहीं पी सकते, कुछ भी पीजिए पानी को पियेंगे। ठीक है, तो कर्म आपके ऊपर और पानी के ऊपर दोनों के ऊपर पड़ता है, तो इसीलिए ये सकर्मक क्रिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। निम्न में से कौन अविकारी शब्द होता है? अविकारी होता है अव्यय, संज्ञा या फिर सर्वनाम। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अव्यय। अन्य जो भी है जैसे कि संज्ञा, विशेषण, सर्वनाम, ये सब विकारी शब्द होते हैं, मैंने पिछले वीडियो में भी चर्चा किया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अव्यय। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर इलेवन। वह थोड़ा बीमार है, इस वाक्य में थोड़ा में कौन सा क्रिया विशेषण है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण या फिर रीतिवाचक क्रिया विशेषण। क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। वह थोड़ा बीमार है, इसमें जो थोड़ा शब्द है इसमें कौन सा क्रिया विशेषण है? ऑप्शन ए परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया का वाक्य है। सकर्मक क्रिया का कौन सा वाक्य है? मंदाकिनी सोती है, बालिका निबंध लिख रही है, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, बालक खिलौना पाकर हंसता है। सकर्मक अर्थात कि जिसका फल कर्म के ऊपर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहेंगे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बी, बालिका निबंध लिख रही है। ठीक है, निबंध लिख रही है किसमें, किसी तो चीज़ में लिखेगी, कॉपी में लिखे, जमीन पे लिखे, कहीं तो निबंध लिख रही है। मंदाकिनी सोती है, सोने का डायरेक्टली संबंध किससे है, किसका फल मंदाकिनी पर पड़ रहा है, अर्थात कि अकर्मक क्रिया है, क्योंकि हम लोग अकर्मक क्रिया पढ़े कि अकर्मक क्रिया का जो फल है वो डायरेक्टली कर्ता पर ही पड़ता है। ठीक है, पक्षी आकाश में उड़ता है, पक्षी पर पड़ रहा है, बालक खिलौना पाकर हंसता है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बालिका निबंध लिखती है, ये आपका सकर्मक क्रिया होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अधोलिखित किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, ये चीज़ें तुम्हारा जी ललचाता है, श्याम सोता है, या फिर लास्ट ऑप्शन है वह अपना सिर खुजलाता है।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप सभी को अगर ऑप्शन देख रहे होंगे तो आप सभी को पता होगा इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, श्याम सोता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं कहलाती है। संयुक्त धातु, द्विकर्मक धातु, साधित सकर्मक धातु या फिर समस्त धातु। किसी मूल अकर्मक धातु में अगर आप प्रत्यय जोड़कर किसी प्रकार का क्रिया बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, साधित सकर्मक धातु। साधित सकर्मक धातु ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, चूड़ी अच्छी थी मैं थी कौन सी क्रिया है? योजक क्रिया, अधिकार योतक क्रिया या फिर औचित्य बोधक क्रिया या अप्रत्यक्ष क्रिया। तो इस प्रकार का जो क्रिया होता है उसे ओजक क्रिया कहते हैं, योजक क्रिया कहते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन, माफ कीजिएगा, निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्य काल है? मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, मैंने एक पेड़ काट लिया, या फिर ऑप्शन सी है मैं पुस्तक पढ़ने वाला था, या फिर ऑप्शन डी है मैं आपका आभारी हूँ। इसमें आपको बताना है कि भविष्य काल कौन सा होगा। तो जैसा कि ऑप्शन से ही पता चल रहा है, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, ये भविष्य काल है, अभी नहीं भविष्य में प्रतीक्षा करूंगा। ठीक है, बाद बाकी में जैसे कि पेड़ काट लिया भूतकाल में चला जा रहा है, मैं पुस्तक पढ़ने वाला था ये भी भूतकाल में, मैं आपका आभारी हूँ वर्तमान काल में है, तो भविष्य काल में आपका आंसर हो जाएगा option A. Question number seventeen है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग नहीं है? पिता उसे पढ़ाते हैं, राम नहीं पढ़ता है, ये अध्यापक से पढ़वाते हैं, अध्यापक परिश्रम कराते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा था, प्रेरणार्थक क्रिया उसे कहते हैं जो कि किसी के द्वारा करवाया जाता है या फिर आ, कोई काम कोई किसी को करवाता है तो उसे हम लोग प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। तो इसमें आपको पिता उसे पढ़ाते हैं, पिता उसको पढ़ा रहा है मतलब पिता के द्वारा करवाया जा रहा है, ये अध्यापक से पढ़वाते हैं तो अध्यापक से पढ़वा रहे हैं, खुद नहीं कर रहे हैं, अध्यापक से पढ़वा रहे हैं। अध्यापक परिश्रम कराते हैं, अध्यापक बच्चों को परिश्रम करवाते हैं, मतलब अध्यापक के द्वारा काम करवाया जा रहा है। राम नहीं पढ़ता है तो स्वयं नहीं पढ़ता, ये अपने ऊपर काम कर रहा है, इसीलिए ये प्रेरणार्थक नहीं होगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, अधोलिखित में से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? छोटा बड़ा, हरा पीला, दो तीन या फिर राम लक्ष्मण, कौन सा युग्म विशेषण नहीं है?
एटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। विशेषण अर्थात कि जो संज्ञा या फिर सर्वनाम का विशेषता बताता है। छोटा बड़ा, इससे भी विशेषता होता है, कौन छोटा है कौन बड़ा है, क्या छोटा है क्या बड़ा है, विशेषता बताने के लिए उपयोग करते हैं। हरा पीला, इसका भी उपयोग विशेषता बताने के लिए किया जाता है। दो तीन, इसका भी उपयोग विशेषता बताने के लिए किया जाता है। लेकिन राम लक्ष्मण क्या है, ये संज्ञा है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, मुख्य क्रिया के अर्थ को स्पष्ट करने वाली क्रिया होती है। सहायक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, नामबोधक क्रिया या फिर नामधातु क्रिया। तो जो मुख्य क्रिया के अर्थ को स्पष्ट करती है उस क्रिया को हम लोग कहते हैं सहायक क्रिया। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। निम्नलिखित में से किस वाक्य में आकर्मक क्रिया है? पानी बरस रहा है, मैं गेहूं पिसवाता हूं, श्याम निबंध लिखता है या फिर राम मोहन को रुला रहा है। तो अकर्मक क्रिया अर्थात कि जिसका फल डायरेक्टली कर्ता पर पड़ता है, तो पानी बरस रहा है, कोई पानी को बरसा थोड़ी जो रहा है, वो अपने आप बरस बरस रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैं गेहूं पिसवाता हूं, तो किसी से पिसवाया जा रहा है। श्याम निबंध लिख रहा है, किसी पे तो निबंध लिख रहा है, कॉपी जमीन कहीं पे तो निबंध लिख रहा है, ऐसे ही तो नहीं हो जाएगा, कलम से लिख रहा है। राम मोहन को रुला रहा है, ये भी खुद से नहीं हो रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पानी बरस रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकालिक भेद है? सामान्य भूत, पूर्णभूत, आसन्नभूत या फिर संदिग्ध भूत। मैं खाना खा चुका था, तो ट्वेंटी वन जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या है, खाना खा चुका था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पूर्ण भूतकाल, क्योंकि वो काम पूरा हो चुका था, चुका था, चुके थे, इसे पूर्ण भूतकाल कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, वह खा रहा था, मैं खा रहा था कौन सा काल है? पूर्णकाल, असन्न भूत, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूत या फिर सामान्य भूत। तो ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अपूर्ण भूतकाल, वह खा ही रहा था, पूरा नहीं हुआ था, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, मीरा जोर से हंसी, इस वाक्य में किस क्रिया का समुचित उदाहरण है? अकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया या फिर सकर्मक क्रिया। तो मीरा जोर से हंसी, खुद ही हंस रही है, ठीक है, उसका फल मीरा पर ही पड़ रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अकर्मक क्रिया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को देखते हैं। अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? पूर्वकालिक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया या फिर संयुक्त क्रिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अब पढ़कर क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है, काम पार हो गया है, अब पढ़कर क्या होगा, ये आप पे भी लागू होता है। ठीक है, एग्जाम आ रहा है पढ़ लीजिए, नहीं तो यही वाक्य आप बोलते रहिएगा, आप पढ़ के क्या होगा एग्जाम के बाद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्वकालिक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, राम ने खाना खाया होगा में खाया होगा में कौन सा क्रिया है? अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल, हेतु हेतु मदभूत या फिर आसन्न भूतकाल। क्वेश्चन नंबर 25, राम ने खाना खाया होगा, पता नहीं कि वो खाया भी होगा या फिर नहीं होगा, कंफर्म नहीं है। तो इस प्रकार का जो क्रिया होता है उसमें संदिग्ध भूतकाल होता है, जिसमें संदेह रहता है, ठीक है, कि वो काम हुआ भी होगा या फिर नहीं हुआ होगा, हो सकता है हो गया होगा, हो सकता है नहीं भी हुआ होगा, अर्थात कि डाउट में है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी संदिग्ध भूतकाल। क्वेश्चन नंबर 26, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है, सर्वथा, सर्वत्र, इतना या फिर गलत। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कौन सा है? तो 26 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इतना। ठीक है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कौन सा है? ऑप्शन सी इतना इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, हथियाना में कौन सी क्रिया है? प्रेरणार्थक क्रिया है, संयुक्त क्रिया है, अनुकरणात्मक या फिर नाम धातु। 27 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुकारणात्मक, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 28, जिस धातु से किसी काम का करना या फिर होना पाया जाता है वह संबंधित है संज्ञा, विशेषण, क्रिया या फिर सर्वनाम। जिस शब्द से किसी काम का करना या फिर होना पाया जाता है उसको कहते हैं हम लोग क्रिया। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर 29, क्रिया कैसा शब्द है? अविकारी शब्द, विकारी शब्द, विशेषण या फिर इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विकारी शब्द। ठीक है, क्रिया किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन बी विकारी शब्द। इससे पहले भी हम लोगों ने पढ़ा था संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, ये चार याद रखेंगे, विकारी शब्द है और बाद बाकी अविकारी शब्द है। ठीक है, चार ही चीज तो याद रखना है, चार चीज कैसे नहीं याद रहेगा? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, तो ये सभी विकारी शब्द हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, रचना की दृष्टि से धातु के कितने भेद हैं? तो रचना की दृष्टि से धातु के तीन भेद होते हैं। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज हम लोगों ने मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चंस को देख लिए जो कि हिंदी से संबंधित विभिन्न प्रकार के झारखंड के परीक्षाओं में पूछे गए थे। पेपर वन देखना बहुत अधिक जरूरी है क्योंकि ऐसा ना हो कि पेपर टू और पेपर थ्री आप क्वालिफाई कर जाते हैं, अच्छा मार्क्स आता है, लेकिन पेपर वन ही आपका अच्छा नहीं जाता है और उसमें क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए पेपर वन को क्वालिफाई करना बहुत ही ज़रूरी है और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप घूरते फिरते खाते पीते भी ये वीडियो देख लेंगे तो हो सकता है आप इससे कुछ मदद मिल जाएगा। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है तो इससे आपको पता चलेगा कि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर इसी प्रकार झारखंड से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित वीडियोस देखना चाहते हैं तो बाउंड टू Education चैनल को जरूर विजिट करें। वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में जाकर के आप विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित वीडियोज़ देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। अधिक से अधिक लाइक आएगा तो मुझे पता चलेगा कि पेपर वन के लिए आपको और अधिक वीडियो प्रोवाइड करवाए जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे YouTube channel paper three, paper two जो मेन पेपर है उस पर फोकस किए हुए हैं, परंतु पेपर वन के प्रिपरेशन के लिए कोई भी यूट्यूब चैनल आगे नहीं आता है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूं कि जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो मैं कंप्लीट करवा दूं, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और हमारे बाउंड टू Education फैमिली के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। अगली वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।